Hello everyone, I am Yamini Thukral welcoming you to Adda247 school. तो बच्चों आज हम लोग नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जो कि हमारा chapter 11 biotechnology principles and processes. तो ये तो आपको पता है कि with the advancement of biology हमने नई एक टेक्निक बनाई है जिसको हम लोग बोलते हैं biotechnology, जिसके अंदर हम अपने मनपसंद के जीन्स जो है इंट्रोड्यूस करवाते हैं अपने फेवरेट एनिमल्स के अंदर और उन्हें अपने हिसाब से जो है काम करवाते हैं। चाहे एनिमल्स हो चाहे प्लांट्स हो, दोनों के अंदर ही ये वाला प्रोसेस जाता है। बायो के साथ जब हम टेक्नोलॉजी को लिंक करके अपने हिसाब से जीन्स को मैनिपुलेट करते हैं, उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, biotechnology बोलते हैं। तो इस चैप्टर के अंदर हम लोग प्रिंसिपल्स और क्या-क्या प्रोसेसेस एसोसिएटेड होते हैं biotechnology से, ये हम पढ़ेंगे। तो देख लेते हैं इस चैप्टर के अंदर हम कौन-कौन से सब टॉपिक्स कवर करने वाले हैं। सबसे पहला principles of biotechnology, biotechnology किस किस प्रिंसिपल पे काम करता है। Second, tools of bio recombinant technology, कौन से कौन से टूल्स हैं जो हमारे रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के अंदर यूज होते हैं। Third, processes of recombinant DNA technology, क्या प्रोसेस होता है हमारा <coughs> रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का। और लास्ट है हमारे एनसीईआरटी क्वेश्चंस। तो बच्चों हर कंसेप्ट, हर सब कंसेप्ट के एंड में जो है हम लोग 5 से 7 एमसीक्यू क्वेश्चंस करेंगे उस सब कंसेप्ट से रिलेटेड, ताकि हमारी एक रिवीजन भी हो जाए साथ के साथ में। अगर तो पेपर सब्जेक्टिव आएगा तो तो एनसीईआरटी क्वेश्चंस करवा ही रहे हैं, और अगर ऑब्जेक्टिव हुआ तो हम हर कंसेप्ट के बाद में 5 से 7 एमसीक्यू क्वेश्चन उसके ऑब्जेक्टिव टाइप जो है वो करेंगे प्रैक्टिस। तो आज जो हम लोग करने वाले हैं, हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं principles of biotechnology के साथ। तो biotechnology क्या होता है? Basically it deals with the technique of using the live organisms, कि कैसे जो टेक्निक्स हैं वो लाइव ऑर्गेनिजम्स को हम लोग यूज कर सकते हैं या फिर एंजाइम्स को यूज कर सकते हैं उन ऑर्गेनिज्म से, जिससे कि हम अपने बेनिफिट के लिए प्रोडक्ट्स और प्रोसेसेस बनवाते हैं। As you know that humans are very selfish, humans are very selfish. तो सेल्फिश क्यों होते हैं? क्योंकि उनको सिर्फ अपना फायदा दिखता है। तो वैसे ही उन्होंने biotechnology इंट्रोड्यूस किया जिसके अंदर टेक्निक्स आती हैं जिससे कि हम लाइव ऑर्गेनिजम्स या फिर प्लांट्स को अपने हिसाब से अपने बेनिफिट के लिए मैनिपुलेट करते हैं। तो ये वही बताया गया है कि biotechnology is the branch which deals with the techniques of using live organisms और enzymes from the organisms to produce the products and processes which are useful to humans. वो प्रोडक्ट्स और प्रोसेसेस जो कि ह्यूमंस को यूजफुल होते हैं वो हम इस टेक्निक के द्वारा बनाते हैं। In this sense, making curd, bread, wine, which are all microbe mediated processes, could also be thought of as a form of biotechnology. जो हमने बोला था microbes in human welfare, उसके अंदर हमने देखा था कि कैसे कर्ड, ब्रेड और वाइन हम लोग प्रोड्यूस करते हैं इंडस्ट्रियल लेवल पे भी और अपने हाउस होल्ड लेवल पे भी। जब हम उसे इंडस्ट्रियल लेवल पे लेके जाते हैं तो वो एक तरीके से ह्यूमंस के बेनिफिट के लिए हो जाता है। अगर हम उसे इंडस्ट्रियल लेवल पे लेके जा रहे हैं तो कौन बेनिफिट होता है? ह्यूमंस ही बेनिफिट होते हैं। ह्यूमंस आर बेनिफिटेड। तो क्या हम लोग बोल सकते हैं कि वो भी एक तरीके का biotechnology का प्रोसेस होता है जिसके अंदर जो ह्यूमंस हैं वो भी बेनिफिट हो रहे हैं in production of curd, bread and wine. तो कर्ड, ब्रेड और वाइन को बनाने के लिए भी जो प्रोसेसेस यूज होते हैं वो भी हमारे बायोटेक के अंदर आते हैं, क्योंकि उसके अंदर भी हम जो है यीस्ट, उसको, यीस्ट को हम लोग जो है यूज कर रहे हैं, यीस्ट को यूज कर रहे हैं, जिससे कि हमें ये सारी चीजें, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया को यूज कर रहे हैं, लैक्टो एसिड बैक्टीरिया को हम लोग यूज कर रहे हैं, यीस्ट को हम लोग यूज कर रहे हैं, जिससे कि हमें अपने फायदे के लिए कौन-कौन सी चीजें मिल जाती हैं, कर्ड, ब्रेड और वाइन मिल जाती है। It is used in restricted sense today to refer to such of those processes which use genetically modified organisms. इसे हम बायोटेक के अंदर इसलिए इंक्लूड नहीं करते क्योंकि एक रिस्ट्रिक्टेड सेंस में यूज होती है। हम इसके अंदर GMO, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स का यूज नहीं कर रहे हैं। जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स इनका यूज नहीं कर रहे हैं, जीएमओ का यूज नहीं कर रहे हैं, मतलब हमने ऑर्गेनिजम्स के जीन के साथ नहीं खेला है, जस्ट नेचुरली जो वो लोग चीज प्रोड्यूस करते हैं उसे हमने लार्ज स्केल पे प्रोडक्शन शुरू कर दी है। हमने एंजाइम को या फिर ऑर्गेनिज्म को जो है मैनिपुलेट नहीं किया है, हमने उसका जो नेचुरल प्रोसेस है उसको हम लोग बड़े लेवल पे ले जाके प्रोड्यूस कर रहे हैं। Further, many other processes, techniques, they are also included in the biotechnology. Biotechnology के अंदर बहुत सारी और भी जो है टेक्निक्स वगैरह यूज होती हैं, ठीक है। For example the in vitro fertilization. In vitro fertilization क्या होता है? हमारा जो टेस्ट ट्यूब बेबी बनाता है, जो टेस्ट ट्यूब बेबी बनाता है, जिसमें हम क्या करते हैं, एक जीन को सिंथेसाइज करते हैं और डेवलप क्या करते हैं, एक डीएनए वैक्सीन, जिसकी वजह से डिफेक्टिव जीन को करेक्ट किया जाता है। तो ये सारे हमारे biotechnology के अंदर ही आते हैं। आईवीएफ के अंदर क्या होता है कि स्पर्म्स और ओवा को बाहर नेचुरल कंडीशंस मिलती हैं, आउटसाइड द बॉडी उन्हें नेचुरल कंडीशंस कैसे मिलती हैं, आउटसाइड द बॉडी उनको नेचुरल कंडीशंस कैसे मिलती हैं, वो सारी बनाई गई होती है। तो मतलब उसके अंदर जीन्स का मैनिपुलेशन होता है, उसके अंदर कुछ ना कुछ मैनिपुलेशन होता है जिसकी वजह से स्पर्म्स और ओवा जो है बॉडी से बाहर भी फ्यूज करके क्या बना लेते हैं, जाइगोट बना लेते हैं।
तो बॉडी का एनवायरनमेंट जो है उन्हें बाहर मिलता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, टेस्ट ट्यूब बेबी। और जब जाइगोट बन जाता है उसे जो है बाद में इम्प्लांट कर देते हैं। सो डीएनए वैक्सीन के अंदर क्या होता है कि हम लोग एक जीन को सिंथेसाइज करते हैं और उसे यूज करते हैं in developing a DNA vaccine, और वो क्या करता है, वो डिफेक्टिव जीन को करेक्ट कर लेता है। तो इसमें भी हम लोग जो है जीन्स को यूज कर रहे हैं, जीन्स आर मॉडिफाइड। अगर जीन्स किसी भी चीज में मॉडिफाई हो रही है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उसको हम लोग biotechnology बोलेंगे। उसको हम लोग क्या बोलेंगे, biotechnology बोलेंगे। जिसके अंदर डीएनए वैक्सीन का एक एग्जाम्पल हो गया, हमारा इन विट्रो फर्टिलाइजेशन का एक एग्जाम्पल हो गया। The European Federation of Biotechnology EFB, उन्होंने क्या डेफिनेशन दी है biotechnology की? उन्होंने डेफिनेशन दी है the integration of natural science and organism, cells, parts thereof and molecular analogues for products and services. क्या होता है biotechnology? नेचुरल साइंस की इंटीग्रेशन होती है in the organism, cells, parts, इन सब में मॉलिक्यूलर एनालॉग एंड, uh, एनालॉग्स जो है उससे प्रोड्यूस होते हैं for products and service. Service और प्रोडक्ट्स के लिए हम लोग क्या करते हैं, नेचुरल साइंस और ऑर्गेनिजम्स को इंटीग्रेट कर देते हैं in the cells, parts and molecular analogues. तो उससे क्या होता है हमारा, इसे हम लोग biotechnology बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं, biotechnology बोलते हैं। ये किसने दी है definition? European Federation of Biotechnology, EFB इसका शॉर्ट फॉर्म है। बोथ ट्रेडिशनल व्यू भी इसके अंदर इंक्लूड होता है और मॉडर्न मॉलिक्यूलर व्यू भी। तो traditional plus modern molecular view ये किसके अंदर है, अ, किया गया है, EFB। EFB ने इन दोनों को कंबाइन किया है, European Federal Federation of Biotechnology. इन्होंने ही ये डेफिनेशन दी है कि नेचुरल साइंस को जब हम लोग इंटीग्रेट कर देते हैं in the organism, cell parts thereof and the molecular analogues for the products and the services, जिससे कि उनके जो प्रोडक्ट्स और सर्विसेज हैं वो हमें प्रोवाइड की जाए। इसके दो प्रिंसिपल्स पे काम करता है। फर्स्ट है हमारा जेनेटिक इंजीनियरिंग और दूसरा है हमारा बायोप्रोसेस इंजीनियरिंग। तो जेनेटिक इंजीनियरिंग से जब हम लोग शुरू करें, it is direct manipulation of the genome. DNA या फिर आरएनए का जो डायरेक्ट मैनिपुलेशन होता है, मतलब अगर हमें जो डीएनए पसंद है, है ना, डीएनए ऑफ इंटरेस्ट मैं यहाँ पे लिख देती हूँ जो कि हमें पसंद है, डीएनए ऑफ इंटरेस्ट को हमने क्या किया, मैनिपुलेट किया।
हमें अगर पता है कि शीप की एक वैरायटी ज़्यादा बेनिफिशियल है तो हम क्या करेंगे, उसी के डीएनए को एक्सट्रैक्ट करके दूसरी शीप्स के अंदर डालेंगे। क्यों? क्योंकि अपने फायदे के लिए, क्योंकि वो शीप ज़्यादा वूल दे रही है तो हम उसके डीएनए का पार्ट जो है सब शीप्स के अंदर डाल देंगे। तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, एक तरीके से जेनेटिक इंजीनियरिंग बोलेंगे, जिसके अंदर हमने सीधा डीएनए लिया और दूसरी शीप की डीएनए के अंदर डाल दिया। It involves the transfer of new genes to improve the function of the trait into the host organism. यही इसके अंदर लिखा है कि इसमें क्या होता है, it is the transfer of the new gene, नए जीन का ट्रांसफर जो होता है to improve the function of the trait. जब हम होस्ट के अंदर उस नए जीन को डालते हैं तो क्या होता है, हमारा ट्रेट इंप्रूव हो जाता है और फिनोटाइप बदल जाता है होस्ट ऑर्गेनिज्म का। क्या बदल जाता है, फिनोटाइप बदल जाता है होस्ट ऑर्गेनिज्म का। तो जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर यही होता है कि डायरेक्ट मैनिपुलेशन होती है, डायरेक्ट चेंजेस होते हैं इन द डीएनए और आरएनए। मतलब एक तरीके से आप बोल सकते हो कि direct changes in the genetic material. Genetic material के अंदर चेंजेस होंगे तो जीनोटाइप में तो फर्क आएगा ही आएगा, साथ के साथ उसमें फिनोटाइप भी डिफरेंट हो जाएगा, उसमें फिनोटाइप भी डिफरेंट हो जाएगा। जैसे एक एग्जांपल मैंने आपको शीप का बताया है, जैसे मैंने एग्जांपल आपको शीप का बताया है कि अगर एक शीप जो है वो हाई यील्ड दे रही है, वो हाई यील्ड दे रही है, बाकी जो दूसरी शीप है वो वूल जो है कम निकाल रही है, तो जाहिर सी बात है उनकी बॉडी पे वूल कम होगा। पर हम इस शीप का डीएनए या फिर जीन ऑफ इंटरेस्ट उठा के दूसरी शीप के अंदर डाल दे तो उसका मॉर्फोलॉजिकली चेंज हो जाएगा ना, उस पर एकदम से बहुत सारी वूल आने लग जाएगी। तो फिनोटिपिकली भी वो शीप चेंज होगी और जीनोटिपिकली भी वो शीप चेंज होगी। ये हमारा किसमें आता है, जेनेटिक इंजीनियरिंग में। नेक्स्ट है हमारा bioprocess engineering. So it is the maintenance of sterile which is microbial contamination free ambience in the chemical engineering process. जैसे कि मैंने आपको आईवीएफ का एग्जांपल दिया था, तो स्पर्म और ओवा को फ्यूज कराने के लिए, स्पर्म और ओवा को फ्यूज कराने के लिए क्या होता है, हमें स्टेराइल कंडीशंस चाहिए होती है। हमें क्या चाहिए होती है, स्टेराइल कंडीशंस चाहिए होती है। तो उसी स्टेराइल कंडीशन के मेंटेनेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग। क्योंकि अगर स्टेराइल कंडीशंस मेंटेन नहीं करेंगे तो ये क्या होगा, कंटेमिनेट हो जाएगा और जो हमने एक्सपेरिमेंट डिजाइन किया है वो बिल्कुल ही डेवास्टेट हो जाएगा माइक्रोब्स की एंट्री के बाद। So it is the maintenance of sterile ambience in the chemical engineering process. जो ये केमिकल इंजीनियरिंग चल रही है, जो केमिकल्स की इंजीनियरिंग मतलब केमिकल्स का मिक्सिंग चल रहा है, नए केमिकल्स का बनना चल रहा है, उसके एम्बियंस को, उसके आसपास एनवायरनमेंट को स्टेराइल मेंटेन करने के लिए हम लोग जो है बायोप्रोसेस इंजीनियरिंग का सहारा लेते हैं।
To enable the growth of only the desired microbe और यूकैरियोटिक सेल। जैसे मैंने आपको आईवीएफ का एग्जांपल दिया, तो हमें सिर्फ स्पर्म और ओवा को फ्यूज करके जो जाइगोट बनाना है उसे ही ग्रो करना है, उसके अलावा हमें वहां पे कुछ भी ग्रो नहीं करना। तो क्या होगा, बायोप्रोसेस इंजीनियरिंग के अंदर हम सिर्फ डिजायर्ड जो माइक्रोब या फिर यूकैरियोटिक सेल है उसे ही ग्रो करवाते हैं, जो डिजायर्ड माइक्रोब या फिर यूकैरियोटिक सेल है उसे ही ग्रो करवाते हैं in large quantities, large quantities में करवाते हैं for the production of biotechnological products like antibiotics, vaccines, enzymes etcetera. तो ये chemical engineering, basically bioprocess engineering वो होती है जिसके अंदर हम अपने डिजायर्ड प्रोडक्ट को हमें जो है ग्रो करना है, हमारा जो डिजायर्ड प्रोडक्ट है हमें उसे ही ग्रो करना है। तो उसे ग्रो करने के लिए हमें स्टेराइल कंडीशंस चाहिए जो कि हमें बायोप्रोसेस इंजीनियरिंग के थ्रू मिल जाती है। तो इसके एग्जांपल्स क्या-क्या होंगे, एंटीबायोटिक्स ग्रो करना। अब एंटीबायोटिक्स एक स्पेसिफिक बैक्टीरिया के अगेंस्ट ही बनती है या फिर वायरस के अगेंस्ट बनेगी। तो हमें उन एंटीबायोटिक्स को जब ग्रो करना है, हमने स्पेसिफिक माइक्रोब्स ही उधर ग्रो करने हैं, हमने सारे माइक्रोब्स ग्रो नहीं करने। चाहे वैक्सीन है वो स्पेसिफिक एक माइक्रोब के खिलाफ बनती है, चाहे हमारे एंजाइम्स है वो भी जो है स्पेसिफिक होते हैं, वो भी एक ही ऑर्गेनिज्म, एक ही माइक्रोब के ऊपर जो है कैटालिसिस करते हैं। तो इन सब में क्या होता है, हमें एक ही तरीके का माइक्रोब ग्रो करना होता है, उसी पे टेस्टिंग करनी होती है। तो उसको ग्रो करने के लिए हम बायोप्रोसेस इंजीनियरिंग का सहारा लेते हैं। ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन क्या होती है, it is used in the plants and animal breeding which leads to the inclusion and multiplication of undesirable gene along with the desirable trait. अब ट्रेडिशनली हाइब्रिडाइजेशन के अंदर क्या होता था कि हमें एक ट्रेट जो है मेल के अंदर पसंद आया, हमने आसपास वाले नहीं देखे कि क्या उसके अंदर ट्रेट्स नहीं है, हमने एक ट्रेट देखा, एक यूजफुल ट्रेट देखा, और दूसरे जो फीमेल है उसके अंदर भी हमने एक ही यूजफुल ट्रेट देखा। तो हमने क्या किया, इनका हाइब्रिड बना दिया जो कि था हमारा ऑफस्प्रिंग, है ना। उस ऑफस्प्रिंग के अंदर ये दो यूजफुल ट्रेट्स होंगे, से इसके साथ साथ बहुत सारे अननेसेसरी अनयूजफुल, अ, ट्रेट्स भी होंगे, अनडिजायरेबल ट्रेट्स भी होंगे। सो, हम ये बोल सकते हैं कि traditional hybridization is non specific. क्या बोल सकते हैं कि ट्रेडिशनल जो हाइब्रिडाइजेशन है वो हमारी नॉन स्पेसिफिक है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर यूजफुल ट्रेट के साथ साथ जो है अनडिजायरेबल ट्रेट्स भी ऑफस्प्रिंग के अंदर देखे जाते हैं, क्योंकि हम लोग सिर्फ उसके अंदर यूजफुल ट्रेट्स देख के जो है हाइब्रिडाइजेशन करवा रहे थे, है ना। सिर्फ यूजफुल ट्रेट्स देखे कि हाँ ये अच्छा है, उसके अंदर अच्छा और ट्रेट्स मिलवा दिए, पर उसकी जगह पे हमने उसके अनडिजायरेबल जीन्स नहीं देखे हैं, उसकी जगह पे हमने उसके अनडिजायरेबल जीन्स नहीं देखे हैं। तो क्या होता है, it leads to the inclusion and multiplication of undesirable genes. अब जब वो मल्टीप्लाई कर रहा है सेल तो उसके अंदर यूजफुल के साथ अनडिजायरेबल जीन्स भी तो आएंगे ना। तो यही इसका सबसे बड़ा बैकड्रॉप था ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन का।
The technique of genetic engineering which include the creation of recombinant DNA, use of gene cloning and gene transfer, allow us to isolate and introduce only one or a set of desirable genes without inducing, uh, introducing undesirable genes into the target organism. तो इसी, अ, <coughs> ट्रेडिशनल जो हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक थी हमारी, हमने वो फॉलो नहीं की। हमने क्या किया, हम जेनेटिक, अ, रिकॉम्बिनेशन की तरफ गए। तो जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर क्या था कि हमने जो है एक रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाया, उसको क्लोन किया, मतलब उसकी मल्टीपल कॉपीज बनाई और उसका ट्रांसफर किया, जिससे कि हमारे जो डिजायरेबल प्रोडक्ट्स, डिजायरेबल जीन्स थे, जो डिजायरेबल जीन्स थे वो ही इंट्रोड्यूस हुए आगे एनिमल्स के अंदर, और जो अनडिजायरेबल जीन्स थे वो हमने लिए ही नहीं, क्योंकि जो हमने रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाया उसके अंदर क्या थे, उसके अंदर सिर्फ हमारे डिजायरेबल जीन्स थे जो हमें चाहिए थे, जो यूजफुल थे उस ऑर्गेनिज्म के लिए, उस प्लांट के लिए। तो हमने क्या किया, रिकॉम्बिनेंट डीएनए लिया, उसको क्लोन किया और उसके बाद में उसे ट्रांसफर कर दिया, और अनडिजायरेबल जीन्स जो है इससे एलिमिनेट हो गए। और ये बहुत ही ज्यादा क्या हो गया हमारा जेनेटिक इंजीनियरिंग स्पेसिफिक हो गया ना, कि जो ट्रेट हमें चाहिए वही ट्रेट हमें मिल रहा है, तो ये क्या हो गया, एक तरीके से स्पेसिफिक हो गया। In a chromosome, there is a specific DNA sequence called the origin of replication, which is responsible for initiating replication. ये तो हमें पता है कि रेप्लिकेशन कहाँ पे शुरू होता है। रेप्लिकेशन हमारा स्टार्ट होता है किस पे, ओरी पे, which is origin of replication. क्या होता है, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन, ठीक है। Therefore, for the multiplication of any alien piece of DNA in an organism, it needs to be a part of chromosome which has a specific so sequence known as origin of replication. अब हमने अपना desirable trait जो था वो हमने एंटर करवा दिया है ना, हमारा जो desirable gene था वो हमने एंटर करवा दिया, बट उसके लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि उस जीन की मल्टीपल कॉपीज बने, मतलब वो रेप्लिकेट हो, है ना। उस जीन का क्या प्राइमरी मोटिव है कि उसे रेप्लिकेट करना है, तो उसके लिए उसे कहाँ जाना पड़ेगा, उसे उस क्रोमोसोम के अंदर एम्बेड होना पड़ेगा जिसके अंदर क्या है, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन है, जहां से रेप्लिकेशन शुरू होती है। तो इस बात का ध्यान रखना है कि जो टारगेट, जो हमने डिजायरेबल जीन या फिर ट्रेट लिया है, जब हम उसे इंट्रोड्यूस करें तो हम उसे क्रोमोसोम के उस पार्ट में इंट्रोड्यूस करें जहां पे जो है ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन हो और वो होस्ट की रेप्लिकेशन मशीनरी के साथ ही रेप्लिकेट कर पाए, अपनी मल्टीपल कॉपीज बना पाए। नहीं तो उस ट्रेट का, उस जीन का इंट्रोडक्शन का फायदा ही नहीं है कि अगर वो एक जनरेशन के बाद दूसरी जनरेशन में ना आए। दूसरी जनरेशन में वो कब आएगा, जब वो ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन के साथ मिल जाएगा और अपनी मल्टीपल कॉपीज बनाएगा।
Thus, an alien DNA linked with the origin of replication so that this alien piece of DNA can replicate and multiply itself in the host organism. This is known as cloning or making multiple identical copies of the any template DNA. तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इसी को हम लोग क्लोनिंग बोलते हैं कि हमने एक रिकॉम्बिनेंट डीएनए जो है क्रिएट कर लिया, पर हमें जब वो इंट्रोड्यूस करना है होस्ट के अंदर तो हमें किसके अंदर करना है, क्रोमोसोम के अंदर इंट्रोड्यूस करना है। और क्रोमोसोम पे क्या होना चाहिए, हमारा ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होना चाहिए, ताकि वो क्या कर पाए, वो रेप्लिकेट कर पाए और अपनी मल्टीपल आइडेंटिकल कॉपीज बना पाए। तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इसे हम लोग बोलते हैं क्लोनिंग। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, cloning. The first con the construction of the first recombinant DNA emerged from a possibility of linking a gene encoding antibiotic resistance with the native plasmid of Salmonella typhimurium. ये क्या करता है Salmonella typhimurium, टाइफी हमारा जो होता है क्या करता है, ये टाइफॉइड करता है। क्या करता है, टाइफॉइड करता है। तो फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए किससे हुई थी, जब हमारा जो जीन था एनकोडिंग एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस, उसको हमने किससे लिंक किया था, प्लाज्मिड से, जो कि किसका प्लाज्मिड था, सैल्मोनेला टाइफिम्यूरियम का। तो फर्स्ट जीन हमारा रिकॉम्बिनेंट डीएनए असल में किसके साथ हुआ, सैल्मोनेला टाइफी के अंदर जो है हमारा फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए जो है उससे इमर्ज हुआ था। Stanley Cohen and Herbert Boyer in 1972 they isolate the antibiotic resistance gene by cutting out a piece of DNA from a plasmid. अब बैक्टीरियल सेल के अंदर क्या होता है, ये हमारा बैक्टीरियल सेल है, दो हमारे डीएनए मौजूद होते हैं, दो डीएनए मौजूद होते हैं, जिसमें से एक हमारा क्या होता है, प्लाज्मिड डीएनए होता है, और एक हमारा जो नॉर्मल डीएनए होता है, जो सर्कुलर डीएनए होता है। तो जो प्लाज्मिड डीएनए होता है वो क्या होता है हमारा, autonomously replicating circular extra chromosomal DNA. ये डीएनए जो है नॉर्मल डीएनए से अलग होता है, ये सेल्फ रेप्लिकेटिंग होता है और सर्कुलर होता है, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल होता है। तो ये जो है ये हमारा एक वेक्टर का काम करता है। ये आर डीएनए टेक्नोलॉजी के अंदर, जो कि हम अभी आगे पढ़ेंगे कि ये एक वेक्टर का काम करता है। ये क्या करता है, जीन सेगमेंट को या फिर एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस हो गई, कोई भी चीज जो कोई भी ट्रेट इम्पार्ट करता है, इसी प्लाज्मिड डीएनए का जो है एक हिस्सा निकाल के हम लोग होस्ट जीन, होस्ट जीन के अंदर डाल देते हैं, क्योंकि यही जो है कैरेक्टरिस्टिक इम्पार्ट करता है। तो वैसे ही इसके अंदर कोहेन और बॉयर ने देखा था कि एंटीबायोटिक जीन जो थी उन्होंने उसे आइसोलेट किया by cutting out a piece of DNA प्लाज from a plasmid. Plasmid से जब उन्होंने काटा उनको वहां से मिली antibiotic resistance gene of Salmonella typhi. The cutting of DNA at specific location become possible for with the discovery of the so-called molecular scissors. जब उन्होंने एक स्पेसिफिक साइट पे कटिंग करी प्लाज्मिड डीएनए के, उसे, उससे क्या बना हमारा मॉलिक्यूलर सिजर्स जो है वो इन्वेंट हुआ, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स। तो रिस्ट्रिक्शन एंजाइम मेनली क्या करती हैं, वो स्पेसिफिक सीक्वेंस पे डीएनए को काटती हैं। तो उनको क्या बोलते हैं हम लोग, उनको हम लोग बोलते हैं molecular scissors. The cut piece of DNA, it was then linked with the plasmid DNA, and these plasmid DNA, they act as vectors to transfer the piece of DNA attached to it. तो ये क्या करते हैं, ये जो vectors हैं हमारे, ये बेसिकली कैरेक्टरिस्टिक्स इम्पार्ट करते हैं बैक्टीरियल सेल को, कैरेक्टरिस्टिक्स इम्पार्ट करते हैं, चाहे वो हो जाए हमारा एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस या फिर और सारे जो हमारे कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। तो क्या होता है कि जब डीएनए को हम लोग कट करते हैं, उस डीएनए को प्लाज्मिड डीएनए में जाके लिंक कर देते हैं होस्ट के, और these plasmid DNA they act as vectors to transfer the piece of DNA attached to it. A plasmid can be used as a vector to deliver an alien piece of DNA into the host organism. तो प्लाज्मिड डीएनए क्या करता है कि वो जो डीएनए का पीस उसके अंदर लगा है उसको ट्रांसफर करने में होस्ट के अंदर वो मदद करता है। The linking of antibiotic resistance gene with the plasmid vector became, uh, become possible with the enzyme ligase. Ligase क्या करता है, जोड़ने का काम करता है, है ना। Ligase जोड़ने का काम करता है। जो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन है, जब उसको प्लाज्मिड वेक्टर के साथ जोड़ा तो उससे क्या पता चला कि जो एंजाइम लाइगेज है वो ये जोड़ने का काम करता है। Which acts on cut DNA molecules and joins their ends. ये DNA cut molecules के ends पे जो है जाता है, चिपकता है और उनको join कर देता है। This makes a new combination of autonomously replication DNA created in vitro and known as recombinant DNA. ये लाइगेज क्या करता है फिर रिकॉम्बाइन, रिकम्बाइन करने में मदद करता है डीएनए की, है ना, प्लाज्मिड डीएनए से या फिर प्लाज्मिड डीएनए के अंदर जो दूसरा डीएनए डालता है उसे भी रिकम्बाइन कौन करता है, लाइगेज ही करता है। जब प्लाज्मिड से होस्ट डीएनए के अंदर जाता है तो भी प्लाज्मिड ही जो है डीएनए को जोड़ता है। तो इसे हम लोग क्या बोल सकते हैं, ऑटोनॉमसली रेप्लिकेटिंग डीएनए का एक कॉम्बिनेशन बन जाता है इसी वजह से इन विट्रो, और उसे हम लोग क्या बोलेंगे फिर, रिकॉम्बिनेंट डीएनए। क्यों हमने उसे क्या कर रखा है, जेनेटिकली मॉडिफाई करवा रखा है। रिकॉम्बिनेंट डीएनए उसे क्यों बोलते हैं, क्योंकि जेनेटिकली मॉडिफाइड डीएनए सेगमेंट है जिसमें जिसमें जो डीएनए के सेगमेंट्स है वो रिकम्बाइन हुए हैं बाय द एंजाइम लाइगेस। कौन से एंजाइम से हुए हैं? लाइगेस से हुए हैं। When this DNA is transferred into the E. coli, it could replicate using the new host DNA. जब इस डीएनए को हमने ई. कोलाई के अंदर ट्रांसफर किया, वो क्या करेगा, वो नए, अ, होस्ट डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम के साथ क्या करेगा, रेप्लिकेशन करेगा और मल्टीपल कॉपीज बनाएगा। The ability to multiply copies of antibiotic resistant gene in E. coli was called cloning of antibiotic resistance gene. तो जब एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन के अंदर हमारा जो है डीएनए गया हुआ है, है ना, डीएनए गया हुआ है, वो डी, वो प्लाज्मिड डीएनए फिर क्या करेगा, होस्ट के अंदर जाएगा। जब वो होस्ट के अंदर जाएगा तो वो क्या करेगा, अपनी मल्टीपल कॉपीज बनाएगा विद द होस्ट मशीनरी, और इसी मल्टीप्लिकेशन की एबिलिटी को क्या बोलते हैं, cloning of the antibiotic resistant gene. Cloning का मतलब बेसिकली क्या होता है हमारा, making multiple identical copies, making multiple identical copies. तो यही हुआ ना क्लोनिंग में कि क्या हुआ, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन जो है उसकी बहुत सारी कॉपीज बन गई। तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी और also called the genetic engineering, it deals about the production of new combination of genetic material. तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के अंदर क्या होता है कि नए कॉम्बिनेशन जो होते हैं जेनेटिक मटेरियल के वो बनाए जाते हैं artificially in the laboratory, and these recombined DNA, recombinant DNA molecules are then introduced into the host cell, जिसकी वजह से उसके अंदर क्या होंगे, वो प्रोपोगेट होंगे और मल्टीप्लाई होंगे और क्या करेंगे, उनको इम्पार्ट करेंगे कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स, imparts useful characteristics। ठीक है, जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए है वो किससे बनता है, वो आर्टिफिशियली हमारा सिंथेसाइज होता है और उसके बाद में हम लोग उसे होस्ट के अंदर डालते हैं। जो भी हमारा इंटरेस्टेड होस्ट होता है, जो भी हमें होस्ट ऑफ इंटरेस्ट होता है हमारा, तो उसके अंदर हम डाल के क्या करेंगे, अपने हिसाब से जो है जीन को मैनिपुलेट करके उसके अंदर डालते हैं, उसे क्या बोलते हैं हम लोग, रिकॉम्बिनेंट डीएनए डालते हैं। The three basic steps in genetically modifying organism is first, identification of the DNA with desirable traits. जब जेनेटिकली मॉडिफाइंग करते हैं हम ऑर्गेनिज्म को, सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमारा डीएनए है जिसके अंदर डिजायरेबल ट्रेट्स हैं, हम लोग उससे सबसे पहले आइडेंटिफाई कर लेंगे।
Next, introduction of the identified DNA into the host. जो हमने डीएनए आइडेंटिफाई किया उसे होस्ट के अंदर भी डालना है, है ना। कैसे डालना है? थ्रू वेक्टर, वेक्टर के थ्रू डालना है। वेक्टर क्या होगा हमारा? वेक्टर हमारा प्लाज्मिड भी हो सकता है, वेक्टर हमारा प्लाज्मिड भी हो सकता है। Then maintenance of introduced DNA in the host and transfer of the DNA to its progeny. उसके बाद में जो हमने डीएनए तो इंट्रोड्यूस कर दिया हमारा, है ना, होस्ट के अंदर, उसके बाद में उसको मल्टीप्लाई करना है, उसकी प्रोजेनी पे भी तो पास ऑन करना है। तो maintenance of the introduced DNA in the host and the transfer of DNA to the progeny, ये होगा। तो कौन से तीन स्टेप होते हैं? सबसे पहला identification of the DNA with the desirable traits. जो भी ट्रेट्स हमें चाहिए हम उस डीएनए को आइडेंटिफाई करेंगे, फिर उस डीएनए को आइसोलेट करके क्या करेंगे, वेक्टर के थ्रू जो है उसे इंट्रोड्यूस करेंगे इनटू द होस्ट, और लास्ट होस्ट के अंदर उस रिकॉम्बाइंड डीएनए को हम लोग मेंटेन करेंगे और ट्रांसफर करेंगे the host DNA to the progeny. तो बच्चों एक बार रिवीजन कर लेते हैं। आज हमने जो है इंट्रोडक्शन पढ़ा है प्रिंसिपल्स ऑफ बायोटेक का। तो इसके अंदर क्या है, इसके बाद में हम इसके जो है रिलेटेड पांच सात एमसीक्यूज करेंगे, क्योंकि हर चैप्टर के एंड में रिवीजन जरूरी होता है। तो प्रिंसिपल्स ऑफ biotechnology में हमारा इंट्रोडक्शन में क्या है कि biotechnology क्या है, it is the use of techniques to use the live organisms या फिर enzymes for organisms to produce products and processes which are useful to humans. Humans से जो प्रोडक्ट्स और प्रोसेसेस यूजफुल होंगे हम लोग जो है उसे प्रोड्यूस करते हैं by the use of biotechnology. और इसमें हमारे क्या एग्जांपल्स आते हैं, कर्ड, ब्रेड, वाइन जो हम लोग प्रोड्यूस करते हैं। पर इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, इन ऑर्गेनिजम्स को जेनेटिकली मॉडिफाई नहीं करते। लैक्टो लैक्टो एसिड बैक्टीरिया और ईस्ट को हम लोग जेनेटिकली मॉडिफाई नहीं करते, हम लोग जस्ट उनको जो है एक हायर लेवल पे प्रोड्यूस करते हैं। तो ये सारा हमारा रिस्ट्रिक्टेड में होता है, पर जब हम जेनेटिकली मॉडिफाई करने लग जाते हैं ऑर्गेनिज्म को, उसे हम लोग बायोटेक के अंदर लेने लग जाते हैं। तो जैसे कि हमारा टेस्ट ट्यूब भी हो गया, उसमें इन विट्रो फर्टिलाइजेशन होता है, लैब के अंदर जो है वूम की जना जो है कंडीशंस बनाई जाती है और उसके बाद में उनका फर्टिलाइजेशन होता है। तो ये एक हो गया, एक हमारा हो गया डीएनए वैक्सीन को जब हम लोग एस्टैब्लिश करते हैं, जो माइक्रोब है उसके अगेंस्ट में एस्टैब्लिश करते हैं। तो यूरोपियन फेडरेशन ऑफ बायोटेक ने क्या दी थी इसकी definition, it is the integration of natural science and organism cells parts thereof and molecular analogues to products and services. Products और सर्विसेज करने के लिए नेचुरल साइंस का इंटीग्रेशन किसके अंदर दिया है, और सेल्स के पार्ट्स के अंदर और मॉलिक्यूलर एनालॉग्स के अंदर। तो जेनेटिक इंजीनियरिंग, इसके दो पार्ट्स होते हैं, genetic and bioprocess engineering. Genetic engineering के अंदर क्या होता है, direct manipulation of the DNA और द आरएनए, और इन न्यू जीन्स का ट्रांसफर होता है इनटू द होस्ट, और उसकी वजह से फीनोटाइप जो है होस्ट का हमारा चेंज हो जाता है।
बायोप्रोसेस इंजीनियरिंग के अंदर क्या होता है, it is the maintenance of the sterile which is the microbial contamination free conditions. और जो माइक्रोब हमने ग्रो करना है या फिर जो यूकैरियोटिक सेल हमने ग्रो करना है उसी के अकॉर्डिंग वहाँ पे कंडीशन रखी जाती है और उनका मैन्युफैक्चर होता है for the antibiotics, vaccines, enzymes. इनके लिए हमें स्पेसिफिक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स चाहिए होते हैं ना इनकी ग्रोथ के लिए, तो वही जो है बायोप्रोसेस इंजीनियरिंग हमारा क्या हो गया, स्पेसिफिक हो गया। ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन के अंदर क्या था कि हमने एक ऑर्गेनिज्म या फिर प्लांट देखा, दूसरा ऑर्गेनिज्म या फिर प्लांट देखा, उनके सिर्फ यूजफुल ट्रेट देखे, अनडिजायरेबल ट्रेट्स हमने नहीं देखे, हमने उनको फ्यूज करवा दिया, तो यूजफुल ट्रेट के साथ साथ अनडिजायरेबल ट्रेट्स भी हमारे मल्टीप्लाई हो गए। तो इसी को ओवरकम करने के लिए हमने जो है जेनेटिक इंजीनियरिंग का सहारा लिया, जिसके अंदर एक रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाते हैं अपने जीन ऑफ इंटरेस्ट के साथ और उसे होस्ट के अंदर हम लोग इनकॉर्पोरेट करके अपने हिसाब से जो है उसके अंदर ट्रेट्स दिखा सकते हैं। तो इसके अंदर अनडिजायरेबल जीन्स भी नहीं आते, है ना। तो क्रोमोसोम के अंदर जो हमारा ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होता है, जहां से रेप्लिकेशन शुरू होता है, वहां पे उस डीएनए के पहुंचना बहुत जरूरी है जो हमारा रिकॉम्बिनेंट डीएनए है, क्योंकि फिर वो होस्ट की मशीनरी के साथ क्या करेगा, रेप्लिकेट करेगा और फिर ही वो जो है प्रोजेनी के अंदर जाएगा। इसे क्या बोलते हैं, क्लोनिंग बोलते हैं या फिर मेकिंग मल्टीपल आइडेंटिकल कॉपीज। वैसे ही हम इसके अंदर देखेंगे कि सैल्मोनेला टाइफीम्यूरियम के अंदर क्या हुआ था कि उसके अंदर एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस की मल्टीपल कॉपीज बनाई गई थी, ठीक है। उन्होंने क्या किया था, डीएनए के पीस को कट किया था फ्रॉम अ प्लाज्मा और उसके अंदर अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट डाला था और उसके बाद उसे सैल्मोनेला टाइफी के अंदर इनकॉर्पोरेट कर दिया था। और उसे वो काटा कैसे था, by the molecular scissors. Specific locations पे जो है हम डीएनए ऑफ इंटरेस्ट को काटते हैं by the help of molecular scissors, जो कि हमारी क्या होती हैं, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स। और उस डीएनए को जोड़ते कैसे हैं, with the help of ligase. तो उस डीएनए के अंदर जिसके अंदर हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट हो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, recombined, recombinant DNA, which is genetically modified. So when this DNA is transferred into the E. coli, वो क्या करेगा, होस्ट डीएनए के साथ अपनी मल्टीपल कॉपीज बनाएगा, उसे हम क्या बोलेंगे, cloning of the antibiotic resistance gene in the E. coli. Recombinant DNA technology के अंदर it is also known as genetic engineering. इसके अंदर क्या होता है, production of new combination of the genetic material. So three basic steps हमारे कौन-कौन से होते हैं in genetically modifying an organism. सबसे पहला हमारा होता है कि हमें आइडेंटिफाई करना होता है उस डीएनए को जिसके अंदर हमारे डिजायरेबल ट्रेट्स हो। सेकंड, आइडेंटिफाइड डीएनए जो है उसका इंट्रोडक्शन करना होता है इनटू द होस्ट। और लास्ट, मेंटेनेंस बहुत जरूरी है, the maintenance of the introduced DNA into the host, और उसे हम ट्रांसफर कर देते हैं to its progeny. So the first question is, which of the following is known as specific molecular scissors? कौन सी इसमें से हमारी स्पेसिफिक मॉलिक्यूलर सिजर्स है? मॉलिक्यूलर सिजर्स क्या होती है, जो डीएनए को स्पेसिफिक एंड पे कट करती है, which cuts the DNA at specific ends, है ना, जिससे कि हम डीएनए ऑफ इंटरेस्ट को अंदर इंट्रोड्यूस कर पाए। तो लाइगेज नहीं, लाइगेज तो जोड़ने में मदद करती है, हेलिकेज रेप्लिकेशन में मदद करती है और डीएनए पॉलीमरेज भी हमारी रेप्लिकेशन में मदद करती है। तो बची कौन सी? ऑप्शन सी, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम। तो इसका आंसर है हमारा ऑप्शन सी, जो कि है हमारा रिस्ट्रिक्शन एंजाइम। वो क्या होती है? हमारी मॉलिक्यूलर सिजर्स होती है जो कि डीएनए को स्पेसिफिक एंड्स पे काटती है। एंडोन्यूक्लियस एंड एक्सोन्यूक्लियस, ये दो तरीके के हमारे रिस्ट्रिक्शन एंजाइम होती है, एंडोन्यूक्लियस एंड एक्सोन्यूक्लियस। ठीक है, एक्सोन्यूक्लियस क्या करता है? टुवर्ड्स द एंड काटती है। एक्सोन्यूक्लियस एंजाइम जो है टुवर्ड्स द एंड काटती है, और जो एंडोन्यूक्लियस एंजाइम है वो क्या करती है? In between the DNA segment काटती है, in between the DNA segment काटती है। तो ये दो टाइप की हमारी रिस्ट्रिक्शन एंजाइम होती है, एक्सो एंड एंडो। एक्सो होती है जो बाहर की तरफ में काटती है और एंडो होती है जो डीएनए स्ट्रैंड के बीच में काटती है। तो इसका मॉलिक्यूलर सिजर्स हमारी कौन सी है? C, restriction enzymes. Plasmids are used as cloning vectors for which of the following reasons? Plasmids को हम लोग क्यों as cloning factors use करते हैं? A, they can be multiplied in culture. B, self replication in bacterial cells. C, can be multiplied in laboratories with the help of enzymes. या फिर D, replicate freely outside the bacterial cell. अब जो मैंने प्लाज्मिड की आपको जब डेफिनेशन बताई थी उसके अंदर क्या दिया गया था? जो प्लाज्मिड होता है हमारा ऑटोनॉमसली रेप्लिकेटिंग होता है, ऑटोनॉमसली रेप्लिकेटिंग डीएनए होता है। ठीक है, तो प्लाज्मिड ऑटोनॉमसली रेप्लिकेशन रेप्लिकेटिंग डीएनए होता है। तो क्या करता है? अपने आप से रेप्लिकेट करता है। तो उसके अंदर कौन सी प्रॉपर्टी हुई है हमारे पास? सेल्फ रेप्लिकेशन की। तो उसके हिसाब से हमारा ऑप्शन बी करेक्ट है, self replication in the bacterial cells. वो बैक्टीरिया का जो असल में जो जेनेटिक मटेरियल होता है उसके अलावा जो है खुद से ही रेप्लिकेट कर लेता है। तो सेल्फ रेप्लिकेशन क्या करती है? उसको क्लोनिंग वेक्टर की तरह यूज करती है, क्योंकि वो सेल्फ रेप्लिकेट करके क्या बना देगा? मल्टीपल कॉपीज बना देगा, multiple identical copies are produced, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? क्लोनिंग ही बोलते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Dash is used as a vector for cloning into higher organisms. कौन सा जो है हम लोग वेक्टर की तरह यूज करते हैं जिससे कि हम उसे हायर ऑर्गेनिजम्स के अंदर डाल सके? रेट्रोवायरस, बैक्यूलोवायरस, सी सैल्मोनेला टाइफिम्यूरियम या फिर डी राइजोपस इंग्रिकेंस। तो इसका एग्जाम्पल है रेट्रोवायरस। रेट्रोवायरस को हम वेक्टर की तरह यूज करते हैं जो कि हायर ऑर्गेनिजम्स के अंदर जाके क्या करता है? क्लोनिंग करता है Multiplication of the desired DNA करता है, मल्टीप्लिकेशन ऑफ डिजायर्ड डीएनए, तो ये ये करता है। तो रेट्रोवायरस क्या करता है? Multiplication of the desired DNA. During gene cloning which is called as gene taxi. Taxi का मतलब क्या होगा? जो एक जगह से दूसरी जगह पे जीन को ले जाने में मदद करती है। टैक्सी क्या करती है? बेसिक ट्रांसपोर्टेशन देती है ना, पिक एंड ड्रॉप की फैसिलिटी देती है। सवारी को एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाने का काम कौन करता है? टैक्सी करती है। तो जीन क्लोनिंग के अंदर हम लोग जीन टैक्सी किसको बोलेंगे? जो जीन को एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जा रही है, किसको बोलेंगे? प्लाज्मिड को बोलेंगे, क्योंकि प्लाज्मिड के अंदर ही जो है हमारा डीएनए ऑफ इंटरेस्ट होता है और वो ही जाके जो है होस्ट ऑर्गेनिज्म के अंदर डीएनए को इनकॉर्पोरेट करता है। तो ये हुई ना एक तरीके की टैक्सी। तो हमारी जीन टैक्सी कौन हुई? प्लाज्मिड हुई, क्योंकि एक जगह से डीएनए ऑफ इंटरेस्ट को लेके होस्ट के अंदर जा रहा है, तो हमारा क्या हुआ? जीन टैक्सी क्या हुई हमारी? प्लाज्मिड हुई। तो लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The hybridoma technology has been successfully used in, जो हम हाइब्रिडाइजेशन करते हैं, जो हाइब्रिडोमा टेक्नोलॉजी यूज करते हैं, वो किसके अंदर यूज हो रही है? A production of somatic hybrids, B synthesis of monoclonal antibodies, C synthesis of haemoglobin, या फिर D production of alcohol. Production of alcohol हमारी किसकी वजह से होती है? तो माइक्रोब्स की वजह से होती है, उसके अंदर कोई हाइब्रिडाइजेशन नहीं होती है। हीमोग्लोबिन का सिंथेसिस भी ऐसे ही हो जाता है, ये हमारा हाइब्रिडोमा में नहीं आता है। तो इसका आंसर है हमारा option B, synthesis of monoclonal antibodies. जो स्पेसिफिक एंटीबॉडीज होती हैं उनको हम लोग कैसे करते हैं synthesize? By the use of hybridoma technology. Hybridization जो हमारा प्रोसेस है उसके थ्रू ही हम अपनी मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज बनाते हैं जो कि स्पेसिफिक होती है अगेंस्ट अ माइक्रोब। तो बच्चों ये था हमारा principles of biotechnology का। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम लोग tools of recombinant DNA technology करेंगे, जिसके अंदर जो डिफरेंट डिफरेंट टूल्स है, जैसे फर्स्ट आज मैंने आपको ग्लिम्स दिया मॉलिक्यूलर सिजर्स का, वैसे ही और सारे टूल्स हमारे रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाने में कौन-कौन से टूल्स यूज होते हैं वो हम अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर करेंगे। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना adda247 school को। Thank you for watching the video. Bye bye.